पागत है आपका हमारे चैनल पायोवेटिक से और आज हम लाएं है आपके लिए एक और बेहत जरूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों लॉंग के फायदों के बारे में जियां दोस्तों डाइबिटीज के मरीजों के लिए लॉंग किसी रामबान और शदी से कम नहीं है आज के वीडियो में हम आपको इसकी पूरी डेटेल देंगे और बताएंगे लॉंग का इस्तमाल कैसे करें जिससे आपकी बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे तो दोस्त के लिए एक व्यापक समस्या बनी हुई है और अगर भारत की बात करें दोस्तों तो लगभग 7 करोड से ज़्यादा लोग कहीं न कहीं डाइबिटीज के शिकार है और वास्ताव में ये संख्या इससे कहीं ज़्यादा है क्योंकि कई लोगों को तो ये पता ही नहीं होता कि उन्हें डाइबिटीज है दोस्तों इसके लक्षण बहुत सामानिय है शुरुवात में इसलिए इसे कहीं न कहीं धीमा जहर या स्लो पॉइजन भी कहते हैं डाइबिटीज को और आप समझ ये कि किसी भी डाइबिटीज के मरीज को ब्लेट सुगर को कंट्रोल करना यानि दोस्तों आज हम इसी के बारे में आपको बताने वाले हैं कि हमारी रसोई में बहुत सारे ऐसे फूड आइटम्स हैं जो कहीं न कहीं डाइबिटीज को कंट्रोल करने के लिए कारगर हैं और आज हम उन्हीं में से किसी एक फूड आइटम की बात करने वाले हैं जी हां दोस मैं आपको बताऊं दोस्तों के लॉंग का इस्तमाल व्यापक रूप से खाना पकाने से लेकर चाय बनाने या फिर दाल आदी जैसी चीज़ों में किया जाता है। दोस्तों औशदिये गुणों से भरपूर, लॉंग स्वास्थे के लिए बेहत फाइदेमद है और इसके सेवन से सर्दी, खासी, सिर्दर्द या अन्य बिमारियों से आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। मैं आपको बताऊं दोस्तों के लॉंग में anti-inflammatory और antiviral गुण हैं जो इसे और उपयोगी बनाते हैं। दोस्तों लॉंग में कुछ खास chemical पाया जाते हैं जो हमारी blood sugar level को control करते हैं खास तोर पे इसमें nigresin पाया जाता है दोस्तों और ये nigresin जो है वो हमारी insulin sensitivity में सुधार लाता है। दोस्तों diabetes के मरीज अलग-अलग तरीके से लॉंग का सेवन कर सकते हैं जैसे के लॉंग को हमेशा चूसना चाहिए एक्सपर्ट कहते हैं उसे निगलना नहीं चाहिए इससे इसका फायदा ज़्यादा मिलता है इसके अलावा दूसरा तरीका है दोस्तों के diabetes के मरीज खाने म लॉंग डाल कर भी खा सकते हैं फिल दोस्तों अगर आपको diabetes है तो आपके लिए लॉंग का सेवन करने का सबसे कारगर तरीका है कि आप लॉंग का पानी बना करके पीजिए दोस्तों मैं आपको बता हूँ कि ये लॉंग का पानी आपको कैसे बनाना है तो सबसे फैले 4-5 को थोड़े से जीरे में यानि लगवग आधा चमा जीरे में भून लीजिए फिर इसको ग्राइंड कर लीजिए दोस्तों अब क्या करना है कि एक पैन में लगवग एक से डेड़ कप पानी ले करके उसमें इस पौडर को डालिए और लगवग दो चिटकी दाल चीनी डाल दी और फिर इसको उबलने के लिए छोड़ दीजे और दोस्तों जब ये पानी लगवग आधा रह जाए तो इसको छान करके पी जाए दोस्तों ये नुस्खा बहुत ही कारगर है आप इसे जरूर आजमाईए तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आज दीगई जानकारी अगर आपको पसंद आई हूँ तो प्लीज हमें लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमें सब्सक्राइब भी करें